कातिल कितना भी साथी क्यों न हो कानून के सिकंजे से बश नहीं सकता चंदोली जिले के अलीनागर पुलिस ने एक ऐसे ही कातिल को पकड़ा है जिसके कर्से की वज़े जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे इसी वक ने चोरी के पैसों के बटवारे को लेकर अपने ही साथे के हत्या कर दी और उसके सव को पुआल में चिपा कर भाग गया मामला का खुलासा तब हुआ जब रितर का मोबाइल परावद हुआ पुलिस के गिरफ्त में खड़ा यह वक कोई मामली चोर नहीं बलकि बाइक चोर गिरों का सातिर सदस्या है जो अपने साथी के साथ मिलकर बाइक चुराने का काम करता था और उसे बेचने के बाद पैसों का हपस में बटवारा कर लेता था वो इसके हत्ते चढ़ने के बाद इसने बताया कि इसका साथी एक्सर बतवारे के पैसे में बड़ा हिस्सा लेता था जिसको लेकर दोनों में कहा सुनी होती थी और यही कहा सुनी उसकी साथी की मौत का वज़ा बनी इस बार युवक ने बेचे गए चोरी के बाइक के पैसे से पहले अपने दोस्ट को शराब पिलाया और जब वो नसे में हो गया तो उसके सरपर एक बड़ा पत्थर दे मारा जिससे उसकी मौत हो गई अपने साथी की मौत के बाद उसने सव को पुवाल के बड़े से धेर में छिपा कर वहां से भाग निकला और उसकी मौबाइल को बेश दिया गटना के बाद पुलिस हत्यारों की तलास में हाथ पैर मार रही थी और इसी बीच मौबाइल पुलिस के हाथ लग गया और सारा मामला खुल गया यह 29 अप्रैल को एक अग्याद सव मिला था गुधना गाओं की सीमा में थाना अली नगर छेती जिसके सव की सिराक्त नहीं हो पा रही थी अग्याद सव था उसके पास सिनाक्त योग कोई सामगरी नहीं थी काफी प्रयास किया किया प्रयास करने से यह जानकारी मिली कि एक व्यक्ति मिसिंग है अदलहाट थाना चेत्र में उसके परिवार वालों को भुलवा करके कपड़ों की सिनाक्त कराई गई तो पता चला कि यह कपड़े गोबिंदूर फबिनास चौहान के हैं अंतिम बार अपने गाउं के ही एक साथी पंकच चौहान के साथ निकला पंकच चौहान की गिरफ्तारी की गई इनसे पूस्ताश की गई पूस्ताश में ग्यात हुआ कि मिर्था कवरे दोनों साथिर चोर हैं जो इलाके उनने अपने गाउं के बगल से एक मोट साइकल चुराई थी उसको बबरी ठानाच शेत में लाकरके सत्रह हजार रुपए में बेचा था साथे साथ हजार रुपए नगज मिल गए थे रुपए मिलने के बाद इनके मन में पाप आ गया इनका कहना ये है कि कई बार उसने ज मुबाल पड़ा था उससे सब को ठक दिया और से ले गए उसका मुबाइल पांच जार रुपए में ले जाकरके इन्होंने जगर गाउं में बेच दिया और वो गिरफतारी वरामत दी हो चुकी है मुबाइल वरामत हो गया